करियर मीडिया के शो नीट टॉक्स में आप सभी का स्वागता जिसमें नीट से जुड़ी सभी न्यूज हम आप सभी नीट यूजी और पीजी एस्पिरेंट से शेयर करते हैं तो आज का न्यूज स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही अच्छे खबर से जो जमू एंड कश्मीर स में MBBS की 414 सीटों को Green Signal MCI के तरफ से मिल गई है टोटल 5 कॉलेजेस की इन्सपेक्शन MCI के तरफ से की जानी थी उन इंसपेक्शन में 4 colleges को Green Signal दे दी गई है उन 4 colleges के infrastructure को appropriate पाय जाने पर MCI ने उन सभी 4 colleges को Green Signal दे दी है जिसके वज़या से total 414 सीटें नीट यूजी 2019 counselling में available रहेंगी हाला कि एक और college जिसकी inspection किये जाने पर कुछ कमिया पाई गई है उस college को फिलाल hold पर रखा गया है मगर अनुमान ये है कि नीट यूजी 2019 counselling से पहले पहले उस college को भी green signal दे दी जाएगी क्योंकि उस कमियों को जल्दी से जल्दी दूर करने की बात कही जा रहे है जो कि एक बहुत ही अच्छी news है नीट यूजी 2019 experience के लिए आगे बढ़ते हैं नीट पीजी से जो news आ दिये वो ये है कि MDMS courses की device cut off आने के बाद वैसे experience जो qualify कर रहे है काउंसलिंग के लिए उन सभी को के लिए ये news है यूपी स्टेट काउंसलिंग की मौप अप राउंड की registration 12 माई 2019 शाम को पांच बज़े से पहले-पहले ओबर हो जाएगी तो वैसे experience जो यूपी स्टेट काउंसलिंग की मौप अप राउंड अटेंड करना चाहते हैं आप सभी को अपना registration 12 माई शाम को पांच बज़े से पहले-पहले ऑफिशल वेबसाइट पर जाकर अपना registration करा लेना होगा जो की अनिवाद है अगला न्यूज है नीट पीजी करनाटका को लेकर करके तो करनाटका की मौप अप राउंड काउंसलिंग उन सभी स्टुडेंट्स के लिए जिनों ने नीट पीजी अगर आप करनाटका की मौप अप राउंड काउंसलिंग को उन सभी स्टुडेंट्स की मौप अप राउंड काउंसलिंग 13 माई 2019 सुबह 9 बजे से दिये गए एड्रेस पर कराई जाएगी ये काउंसलिंग टोटली ऑफलाइन कंड़क्ट होगी आप सभी को 13 माई 2019 को जिनो ने भी रेजिस्ट्रेशन कराया है उन सभी स्टुएंट्स को 13 माई 2019 को सुबह 9 बजे दिये गए एड्रेस पर पहुंच जाना है अगर आप करनाटका की मौप अप राउंड काउंसलिंग को अटेंड करना चाहते हो तो अगली न्यूस मप से जुड़ी है पीजी मप से पहले पहले ओवर हो जाएगा आज रात 12 बजे MP मौप राउंड काउंसलिंग की रेजिस्ट्रेशन का आखरी डेट है तो आप सभी एस्पिलेंट्स जो भी MP MDMS कोसे में अड्मिशन लेने के लिए MP स्टेट काउंसलिंग के मौप राउंड काउंसलिंग को अटेंड करना च लाउंसलिंग को अटेंड कर पाएंगे तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही आपको वीडियो को कंटेंट अच्छा लगा हो और अगर ऐसा है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो दिये गए कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो इस इसी टाइम नेट टॉक्स में कुछ और न्यूस नीट से जुड़ी न्यूस को लेकर मैं गुल्चंजा आप सभी के सामने एक बार फिर से हाजित होंगा तब तक के लिए बाबाय हैव नाइस देंक्यों सो मुच